आदरणीय किसान भाइयों, नमस्कार। Farm एंड Farming 2020 के इस चैनल में मैं आपका दोस्त विष्णु। आज खरीफ सीज़न 2021 में हमें नरमे के लिए कौन कौन सी वैरायटी की बिजाई करनी चाहिए, ये विषय लेकर आपके साथ आया हूँ।
तो कैसे आप लोग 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 लोग।
मैं सबसे पहले अपने साथियों से अनुरोध करना चाहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि कि इसमें बताई गई सारी बातों की जानकारी आपको मिल सके। किसान साथियों, नरमा हमारे खरीफ की एक मुख्य और नकदी फसल है जो हमारी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में अपना एक अहम रोल अदा कर रहा है। किसान साथियों, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि जिस वर्ष हमारे खरीफ सीज़न में नरमे की फसल अच्छी होती है, उस समय हमारे किसान साथियों की आर्थिक स्थिति कहीं न कहीं मजबूत देखी जाती है। लेकिन दुर्भाग्य है कि विगत वर्ष जो अभी पिछला वर्ष गया है, वो नरमे के मामले में हमारे साथ नहीं रहा है। आज हम इस प्रकार की सभी तकनीकों का प्रयोग करेंगे ताकि कि इस वर्ष हमारे साथ किसी प्रकार की कोई मिस हैपनिंग ना हो जिससे हमारा कोई उत्पादन गिरे। ये निश्चित है कि हमारा जो खेत होता है वो खुले नीले गगन के तले है और ईश्वर की मेहर, ईश्वर की कृपा पर ही हम पूर्णतः निर्भर हैं। लेकिन कहीं न कहीं मैं मानता हूँ कि हमारे किसान साथी यदि अच्छी मेहनत करते हैं, नई वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग करते हैं, तो ईश्वर हमें सबलता देते हैं। ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, बिल्कुल सार्वभौमिक सच्चाई है। तो किसान साथियों, सबसे पहले हमें किस प्रकार के बीजों का चयन करना है, ये निर्भर करेगा कि हमारी बिजाई का समय कब है। आज हम बहुत अभी जो सरसों के खेत खाली हैं उस समय हम जो बिजाई कर रहे हैं, तो किसान साथियों उसमें हमें लॉन्ग ड्यूरेशंस के जो है वो सीड अप्लाई करने चाहिए जिनकी अवधि लंबी है। हम यहाँ एक जो है वो चूक कर बैठते हैं, हम बिना किसी जांच और बिना किसी एक उसके अनुभव के जहां हमें एडवर्टाइजमेंट लगी होती है वो सीड लाकर अपने खेत में अप्लाई कर देते हैं, बिजाई कर देते हैं। तो उसमें क्या होता है कि जब अगस्त का महीना आता है तो लगभग वो नरमा फ्लावरिंग की स्टेज अपनी पूर्ण कर चुका होता है, उसके एडल्टेशंस टाइम्स आ चुका होता है और उस समय एक तरफ हमारे मौसम में सफोकेशंस ज़्यादा हो जाता है तो उससे हमारा नरमा बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाता है। इसलिए हमें या तो हमारी जो एक केंद्रीय इंस्टीट्यूट है, central institute of cotton research की साइट पर जाकर है, उसकी site W W W dot C I C R dot org O R G dot in, उस साइट पर जाकर हमें सी आई सी आर की टेक्निकल बुलेटिन्स की मदद लेनी चाहिए कि हमें इस महीने हमारे इस क्षेत्र में कौन सी बिजाई नरमे की करनी है। किसान साथियों, हमारे कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट्स ने पूरे देश को कई जोनों में बांट रखा है। ट्रॉपिकल्स, सब ट्रॉपिकल्स व्यू में इसको बांटा गया है। कहीं वर्षा ज़्यादा होती है, कहीं वर्षा कम होती है, कहीं वर्षा पर निर्भर है, कहीं सिंचाई पर निर्भर है। उन सभी क्षेत्रों के लिए अलग अलग वैरायटीज़ जो है वो रिकमेंड है टाइम टू टाइम हमारा सी आई सी आर इंस्टीट्यूट करता रहता है। मैं हरियाणा के संदर्भ की बात बताऊं तो हमारा एक रीजनल सेंटर है सी आई सी आर इंस्टीट्यूट सिरसा में, वहाँ से रिलीज़ हमें मिलती रहती है कि हमारे हरियाणा और एडजॉइंट्स एरियाज़ इन पंजाब और राजस्थान में हमें कौन कौन सी वैरायटीज़ की बिजाई करनी है। तो किसान साथियों, हमारे नरमे का बीज खरीदने से पहले उस नरमे की ड्यूरेशंस कितनी है, विगत वर्षों से उसका उत्पादन हमारे क्षेत्र में कितना हुआ है, उसके रेशे की लंबाई कितनी है, प्रति बॉल्स उसका वज़न कितना है, ये सब बातें हमें देखकर ही नरमे का बीज खरीदना है। क्या होता है किसान साथियों, हम एक दूसरे आ, किसानों के अनुभवों पर अपनी खेती करते हैं और हमारा यही परंपरागत तरीका रहा है। लेकिन आज हमें कुछ वैज्ञानिक दृष्टिकोणों का भी सहारा लेना होगा। हमारी कल आपको एक वीडियो में सी आई सी आर सिरसा और सी आई सी आर नागपुर की रिकमेंडेशन का पीडीएफ आपको डालेंगे, जिसमें आपको इस वर्ष बोए जाने वाले नरमे की किस्मों के बारे में आपको बताया जाएगा। तो किसान साथियों, हमें अपने नरमे की बिजाई करते समय रिकमेंडेड यानी वैज्ञानिकों के अनुसरण के टोटल फर्टिलाइज़र की मात्रा हमें अपनी सोयल में पहले डाल देनी चाहिए। ये देखा गया है कि जिन किसान साथियों ने हमारे डीएपी या यूरिया के हाफ डोज पहले डालकर जो बुआई करते हैं, उन किसानों का नरमा उत्पादन में कहीं न कहीं ज़्यादा होता है। इसके अलावा किसान साथियों, इस वीडियो में मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहूँगा, और ये मेरा अनुरोध लगभग इस वर्ष आने वाले सभी वीडियो में होगा कि हमें अपने नरमे में सिंथेटिक पैरासाइट्स ग्रुप के जो जहर है उनका प्रयोग कम से कम करना है। इससे हमारी वाइट फ्लाई की संख्या बढ़ जाती है और एक टाइम ऐसा आता है कि वाइट फ्लाई हमारी काबू नहीं होती है। हम जब नरमा बोएंगे, जब भी वो नरमा जर्मिनेशन से बाहर आएगा तो उस समय अलग-अलग प्रकार के एरियाज़ में अलग-अलग पेस्टिसाइड्स का प्रयोग स्टार्टिंग में शुरू करना शुरू कर देते हैं। तो किसान साथियों, सबसे पहले हमें सी आई सी आर की बुलेटिन का इन्फॉर्मेशन लेना है कि हमें अब अपने खेत में क्या डालना है, किस प्रकार के पेस्टिसाइड्स का प्रयोग करना है। तो किसान साथियों, हमारे इस वीडियो में अपने क्षेत्र में बोए जाने वाली अच्छी किस्म जो विगत वर्षों में ज़्यादा उत्पन्न उत्पादन दिया है, उन्हीं किस्मों का चयन करके अच्छे प्रकार से अपनी भूमि को तैयार करके और हमें बीज की एक निश्चित मात्रा डालकर अपनी बिजाई करनी है। तो किसान साथियों, आपका ये वर्ष नरमे के बिजाई के मामले में अच्छा रहे, उत्पादन चौगुना रहे पिछले वर्ष से। और इन्हीं शब्दों के साथ सभी किसान भाइयों को राम राम, नमस्ते, जय हिंद।